हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी bharwa baingan की रेसिपी। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करें। चलिए bharwa baingan बनाना शुरू करते हैं। तो इनको बनाने के लिए हमें चाहिए छोटे साइज़ के बैंगन। तो ये मैंने छोटे साइज़ के आधा के जी बैंगन ले लिए हैं। इसके बाद हम लेंगे ग्राइंडर जार। तीन से चार मीडियम साइज़ की प्याज ली है जिनको मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। आठ से दस लहसुन की कलियाँ लेंगे और तीन से चार हम साबुत लाल मिर्च लेंगे, दो हरी मिर्च लेंगे जो कि सूख जाने के बाद लाल हो जाती हैं, वो भी मैंने इसमें ले ली है। एक चम्मच सूखा धनिया लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के इसको हमें ग्राइंड कर लेना है। तो ये देखिए इसको हमने ग्राइंड कर लिया है, बहुत ही अच्छे से ये पिस चुका है। और इसके बाद हम ले लेंगे बैंगन और बैंगन में हमें कट लगा लेना है। तो आप देख सकते हैं इसी तरीके से हमें बैंगन में कट लगा लेना है। तो सभी बैंगन में हमें इसी तरीके से कट लगा के तैयार कर लेना है। तो सभी बैंगन में हमने कट लगा लिया है और इसके बाद हम चार से पाँच चम्मच ऑयल गरम करेंगे और इसके बाद हम इसमें बैंगन डाल देंगे। तो बैंगन को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए कढ़ाई में जितने बैंगन एक बार में आ सकते हैं उतने ही हम फ्राई कर लेंगे। तो ये अच्छे से ये फ्राई हो चुके हैं, इनको हम निकाल लेंगे और बचे हुए ऑयल में जो बचे हुए बैंगन हैं उनको हम फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करने से क्या है कि bharwa baingan बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो आप भी बनाएं तो एक बार इसी तरीके से ज़रूर बनाएं। और ये देखिए इनको भी हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है और इनको भी हम निकाल लेंगे। अब कढ़ाई में हम उतना ही ऑयल फिर से डालेंगे। तो ये देखिए कढ़ाई में हमने ऑयल डाल दिया है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम आधा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा चम्मच सौंफ, थोड़ी सी हींग, तेज़पत्ता और इसके बाद जो पेस्ट हमने बना के तैयार करके रखा हुआ था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो ये देखिए पेस्ट को हमने इसमें डाल दिया है और इसे हमें अच्छे से भून लेना है। तो देखिए इसको हमने इसमें ऐड कर दिया है और इसके बाद जिस जार में हमने इसको पीस के तैयार करके रखा हुआ था उसी को धो के हम थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे। ज़्यादा पानी हम इसमें ऐड नहीं करेंगे। तो देखिए इसको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है और इसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो मसाले में हमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा धनिया पाउडर ऐड करेंगे। धनिया पाउडर थोड़ा सा bharwa baingan में ज़्यादा ही डलता है। और इसके बाद हम थोड़ी सी इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। तो ये देखिए सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है।
और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो मैंने इसमें एक चम्मच नमक डाल दिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी इसमें नमक ऐड कर सकते हो। नमक को हमें मसाले में अच्छे से मिक्स कर देना है। और इसके बाद दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, जिनको मैंने बारीक कट कर लिया है। तो इसी तरीके से हम इसमें टमाटर भी ऐड कर देंगे। अब टमाटर को हमें अच्छे से सॉफ्ट करना है और मसाले को भी अच्छे से भूनना है, तो इसको हम ढक दें। थोड़ी देर बाद हम इसको चेक करेंगे तो ये देखिए मसाला बिल्कुल तैयार है, टमाटर भी गल चुके हैं। और इसके बाद हम बैंगन को देख लेते हैं तो बैंगन भी बिल्कुल रेडी है। इनको हमने पहले से ही कट करके रखा हुआ था और तल के भी रखा हुआ था। और ये देखिए मसाला भी तैयार है। तो अब हम बैंगन लेंगे और बैंगन में मसाले को फिल कर देना है। तो या तो आप इसको स्पून की हेल्प से अच्छे से फिल कर सकते हो। तो ये देखिए स्पून की हेल्प से हम इनमें मसाला अच्छे से भर देंगे। तो ये देखिए इसी तरीके से हमें इनमें मसाला भर देना है। और स्पून की हेल्प से अगर आप भरना चाहते हो तो इसी तरीके से मसाले को भर देना है। और अगर आप हाथ से इनमें भरना चाहते हो तो हाथ से भी इनमें अच्छे से भर सकते हो। तो मुझे हाथ से मसाला भरना ज़्यादा इजी लगता है। तो ये देखिए इसी तरीके से हमें मसाला इनमें अच्छे से फिल कर देना है। तो ये देखिए सभी बैंगन में हमें इसी तरीके से मसाले को भरना है। तो ये देखिए सभी बैंगन में हमने मसाला भर के तैयार कर लिया है और थोड़ा सा मसाला हमारा बच गया है तो इसका यूज हम अभी करेंगे। इसके बाद हम कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में एक चम्मच ऑयल गरम करेंगे। हमें इतना ही ऑयल लेना है, इससे ज़्यादा ऑयल हम नहीं लेंगे। इसके बाद जो बचा हुआ मसाला है वो हम कढ़ाई में डाल देंगे और कढ़ाई में इसको अच्छे से हमें फैला देना है। इसके बाद हमें इसमें बैंगन ऐड करना है। तो ये देखिए एक एक करके सभी बैंगन हम कढ़ाई में डाल देंगे और मसाले के ऊपर हम सभी बैंगनों को अच्छे से रख देंगे। तो ये देखिए सभी बैंगन हमने अच्छे से रख दिए हैं और जिस कटोरी में हमने मसाला लिया था उसी को धो के चार से पाँच चम्मच पानी डाल देंगे। ढककर इन्हें हम सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। बीच-बीच में हम इनको चेक करते रहेंगे। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट बैंगन हमारे बनकर तैयार हैं। इनमें धनिया पत्ती डाल देंगे। तो फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी bharwa baingan हो गए हैं तैयार। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।